वाही गुरुजी का खाल्चा वाही गुरुजी की फती प्राणी वेलेंदी गल है एक वार एक पहार दे उते एक संत रहिंदा से तपस्या कर्या कर्दा सी पगती प्रमात्मा दे रंग विच्छरंग्या होया बंदा हर वार की हुंदा के उसनु कदेवी खन बढ़ांदी लोड नहीं सी पेंदी प्रमात्मा नल उस दी प्राणी लेव सी ते प्रमात्मा ही उस देली अन पानी दा इंतिजाम करया करदा सी ओ पहार दी चोटी ते संगने रुखांदी विच रहंदा सी ओ थे ना बंदा ना बंदे दी चाओँ सी दूर दूर तक कोई प्रिंदा भी नहीं जी हूदा क्योंके उत्थो तक आंद्यां आंद्यां पहाड बहुत परफीला हो जान दा सी ओ थे साल एणवाली हवा दी भी कमी रणी सी इस करके इंसानी जात उदर बहुत कट सी जानवर भी ओ सन जड़े उथे रह सकती सन आम जानवर भी नहीं सन सो ओ स संत बाबे दी हमेशा प्रमात्मा नाल लेव लगी लिया कर दी जिदों उस दी लेव टूट दी उस दे पिछे एक को एक कारण होंदा सी कि उसने उसनों पोख लगी होंदी सी ते उसने पोख बजोनी होंदी सी प्यास बजोनी होंदी सी किसे विहूर कारण करके कद्यों पकती नहीं सी बंद करदा हमेशा प्रमात्मा समिसर उस दा खाना उस दा पानी उत्य पर गट करदा उसनों इकम करदा बहुत चर होगे सन बहुत साल होगे सन उसने जौँ जणम लेके उस तो बाद सुर्थ संबली उस तो बाद आही कुश कीता कोई भी होर दुन्यावी कामदे विच ना उस दी रूची सी ना ही उसनों करना आया सो जौँ जब मैं उस तो दो चार पंच सत साल बाद जदू तो उसनों सुर्थ संबली उदू तो लेके उसने प्रमातमा दी बंदगी विची समा गुजारिया एक वार की होया कि जिस पगवान दी जिस प्रमात्मा दी उबंदगी करदा सी उसने उस संत फकीर दी प्रीख्या लेनी चाही कि इसनों मेरे ते ज़कीन है वी जान नहीं अइने साल होगे ने अइना लम्मा वक्फा होगया है कि मेरा नाम जप्ड़ा है एक वार दिखना ता बंदगा है कि इसनों मेरे ते ज़कीन कि ना को है उस प्रमात्मा ने सोचा कि चलो इस दी प्रीख्या लेनी है प्रीख्या दी कड़ी इस तरह सोची कि होण इसनों खणा नहीं देना हर रोज दी तरह जदों वो संत फकीर उसनों पोख लगी उसने सोचा कि हूँ थोड़ा समा अराम करके मैं खाना खाना हां मैं एक वार बंदगी विच्चों हट जाना हां बंदगी विच्चों त्याना हटा लेना हां उसने एक दम पगती बंद की थी उसने देखिया जिते खाना पानी हर रोज पर गट होंदा सी उते जाके ना खाना ना पानी ना कुश्वी हूर खान वाली वस्तू बड़ा हैरान होया फिर मांदे वेच उसने सुचिया के शायद परमात्मनों याद पो लगया होगा परमात्मन दे चेते नहीं रिया होना फिर दवारा पक्ती शुरू कर दे हा उसने फिर पक्ती करनी शुरू कर दे ती जदों पोख वदी समा काफी बीट गया कुश केंट आदे वकफे बाद उसने फिर देखिया उते कोई खाना नहीं सी कोई पानी नहीं सी उसने लगया कि शायद हुन आजदा दिन परमात्मन पो लगया होगा और काल ऐसे समें जड़े समें पहला खाना पानी होदा सी उसे समें देखांगे उदों तक परमात्मन दा नाम जाप लेने है अगले देन तक ज़ेस विले खाना पानी होदा सी उदों तक नरंतर बगती कीती नरंतर जाप कीता अगले देन फिर जदों रोटी दा समा होया जिनो उथे परगट हुंदी सी उदुन जाके देख़या उथे ना खाना सी ना पानी सी परमात्मा कली कली कल देख रहे सारी के मेरे नाम जपनवाड़ा मेरी बंदगी करनवाड़ा किन्ना कर चेर मेरी परीक्षा देवी चो लंगदा है अगला दिन में ओस संत फकीर ने आउखा सुखा होके कडले उसन लगया के शायद दो दिन हो गया होवे दो दिन चेता पो लगया होवे दो दन यालद पो लगई होवे तीजे दिन ता खाना शायद मिली जावेगा तीजे दिन जदों पोख अंता धी लग गए कोई चारा नहीं सी जिस वेले अन पाणी उथे परगठ होंदासी तीसरे दिन मी देखया पर तीसरे दिन मी उथे पोजन नहीं सी पहुंचया आउख्यां साउख्यां गाल चौथे दिन उस समय दा इंतजार कीता जदों चौथे दिन भी पोजन पानी उते ना पहुंचेता उस फकीर बाबी दे सबर्दा बन टूट गया उसने फैसला कीता के पुखे मरना लो बेतर है के बंदगी शाट दिया थले जाना है किसी नगर दे वेच्छे मैं पोजन मंग के खाल मांगा उसने अपने नाल दो चार जरूरी वस्ता नहीं आँ ते उस पहाड तो थले वालनों कूच कर देता काफी समा लमा पंद सी क्योंके बहुत जादा समा लगदा है चूटी तो थले नू होंदे है वालने के बड़े होंदे हैं सिद्धा रस्ता नहीं होंदा काफी समा लगदा दपैर तक संत फकीर एक पिंट पहुंचिया पेंट पॉइंज के पहला एक करतों अना आज पाणी मंगया उन्हाने मना कर देता दूजे तीजे चौथे कर जदो गया तो चौथे करवाले ने कुल चार रोटियां देती हैं चार फलके देते के ले बाबा है फकीर हैं दूरूं आया लगदा हैं अपने पुख में टाला है इते बाबार बैटके सड़े खाला है नालते नो पानी दे दे आंगे चार रोटियां लेके बार उठड़े वालनों जदो जा रहा सी बैठन दी कोशच कीती तब पिछे उससे ही प्रवारदा एक कुटा पालतू कुटा जिसनों दरवेश कहीं देने ओ मगर ला क्या संत फक देख्या ता उसने एक रोटी उसनों पाद देती उसने रोटी खाले ते उसतो बाद उसते वालनों फिर पजना शुरू कीता पौंकडा शुरू कर देता संत फकीर बाबे ने तन्य रोटियां लेया ते उठों पजन दी कोशच कीती संत फकीर बाबा अगे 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 ते और पिछे पिछे उसने उस तो बाद पाज़दे या एक रोटी हो रपाद थी ताकि अपना बचाओ कर लूआ ऊवसुपाल तो कुटे ने दर्वेश ने ओर रोटी भी खा लई दूसरी रोटी खान तो बाद फिर बाबे दे पिछे पाज़पया बाबे ने फिर जो नेड़ें उदा देखिया इस तरह लगा कि एह हमलावर हो रही है फिर मिला नकसान कर सकता है उसने एक रोटी हो रपा देती ते अपनी गती हो रवदा ले कुता तीजी रोटी खा के फिर बाबे दे पिछे बाबे ने आखेर वाली रोटी सी जड़ी चौती रोटी ओवी उस कुते देगे सोट देती ते फिर सुर्खरू होके थोड़ा जा उसने अपनी गदी हौले कार ले पर कुटा चौथी रुटी खाके भी उस सादू दे पिछे पजल लग पया सादू बड़ा हैरान थोड़ा जा पजल फिर उस दा जड़ा क्यों कि पुखा सी तें चार देंदा किना का पजल सागदा सी जदो उस दियां लतना जवाब दे गई हैं सीने आउन लगे बुरे हाल हो गए ता था कहार के बैठ गया कुटे देनाल उसने वारता लाब शुरू करनी शुरू कर देती उसने पुछिया कि किना बेशर्म कुटा है तो मैं उस पर वारतों जाके मंग रखी उन्होंने मैंनो चार खुड़के देते चार पर शादे दे देते एक एक करके मैं चारे तेनू पाच चुके है ते तेरी अजेवी पुख नहीं मिटी तेनू अजेवी सबर नहीं आया तेनू तो कारवड़े रोज रोटी बक्ष दे होनगे दें दे होनगे ते मैं ता के ते पहली वर लेना आया सा जा कैई वारी हफता हफताart में रोटी नाम मेले ताम्हेंël दर नहीं बदल्दा मैं ओधे दर ते रहएं हुदा वफादार रहएं है ताइनू तेरी मालक ने एक दिन रोटी नहीं दती दो द आजैनन नहीं दती चोगती देन जो दो नहीं दती तो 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 दर बदल लेगा, साला तो तू, उदे नाम दी लिव विच डुब्या है, उने साला तो तेनू रोटी दिती है, बिना नागा पाया, हर रोज तेरी रोटी ओथे पहुंच दी सी, तांके तू जड़ा काम करदा है, उदे विच विगन नापवे, पर जे हुनो ने परिख्या लेनी चाही, ता तू तो हफ़ते तो पहला ही दर बदल लेगा, कि तेनू प्रोसा नें सी, तेनू क्यों लग गया, कि तेनू मारन पिछे तु ले खुया हुआ ह। तू क्यों ना सोच उचा के कदे ना कदे तो तेनू परिख्या विच पासागता है, इस कहानी दे रहें कहाने कार सानु यही दसना चाहूंदा है कि पालतू हुंदे ने जेड़े जानवर हुंदे ने बेजबान हुंदे ने उनना विच्छ साड़े तो वद वद वफादारी है साड़ा एक मसला कई वरे हालना ना होए ते असी प्रमात्मा बदल लेने है असी दर बदल जिसे साड़ी आस्था साला तो उन्दी है उसनों उसी पिठ वखा जाने है इस तरह नहीं करना प्रमात्मा कई वरी जान बदल के सानु प्रीख्या देविच पाके पर्ख रहा हुंदा है साड़ी प्रीख्या ले रहा हुंदा है इस तरह करनवाले जिन्दी देविच खुशी दिनाल नवास दिन्दा है